मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
आज और कल इन राज्यों में होगी बारिश, आंधी तूफान का भी अलर्ट, जाने मौसम का ताजा हाल। कई राज्यों में अब भी बारिश हो रही है। पहाड़ी राज्यों जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, लद्दाख में आज और कल बारिश होने का अनुमान है। भले ही उत्तर भारत समेत कई राज्यों में भीषण गर्मी शुरू हो गई हो, लेकिन कुछ इलाकों में अब भी झमाझम बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने आज और कल के लिए बारिश का अलर्ट जारी किया है। वहीं पहाड़ी राज्यों में बर्फबारी के भी आसार हैं। उधर उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, गुजरात, राजस्थान, बिहार जैसे राज्य गर्मी की मार झेल रहे हैं। मौसम विभाग के अनुसार पश्चिमी हिमालयी क्षेत्रों में एक और अगले दिनों बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। उसके बाद बारिश की गतिविधियों में कमी आ जाएगी। मौसम विभाग के अनुसार पिछले 24 घंटे के दौरान पश्चिमी राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी मध्य प्रदेश, ओडिशा, गंगीय पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र, केरल, तेलंगाना और तटीय आंध्र प्रदेश में अधिकतम तापमान 34 से सैंतीस डिग्री सेल्सियस के बीच रिकॉर्ड किया गया है। वहीं राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, गुजरात, गंगीय पश्चिम बंगाल और बिहार में अधिकतम तापमान औसत से तीन से छः डिग्री सेल्सियस ज़्यादा दर्ज किया गया है। इसके अलावा हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, उत्तराखंड, पश्चिम उत्तर प्रदेश, उत्तरी राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, तमिलनाडु, केरल आदि में हल्के से मध्यम बारिश दर्ज की गई है। इन राज्यों में आज और कल होगी बारिश। मौसम विभाग के अनुसार वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से कई राज्यों में अब भी बारिश हो रही है। पहाड़ी राज्यों जैसे जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान आदि में आज और कल हल्के से मध्यम बारिश होने का अनुमान है। वहीं दो दिन बर्फबारी का भी अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा पंजाब, उत्तरी हरियाणा, चंडीगढ़, उत्तरी राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में आंधी तूफान भी आ सकता है। वहीं तापमान की बात करें तो मौसम विभाग का अनुमान है कि अधिकतम तापमान दो से तीन डिग्री सेल्सियस तक अगले 24 घंटे में गिर जाएगा और फिर उसके बाद दो से चार डिग्री सेल्सियस तक बढ़ेगा। वहीं पूर्वी भारत की बात करें तो अगले पाँच दिनों तक तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी रिकॉर्ड की जा सकती है। मिलते हैं इसी प्रकार के अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।